हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। फ्रेंड्स, जैसा कि हमें पता है कि regenerative feed water heater power plant में एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। आज हम Feedwater heaters की परफॉर्मेंस को मेज़र करने के लिए यूज़ किए जाने वाले पैरामीटर्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उनमें से फर्स्ट पैरामीटर है हमारा terminal temperature difference TTD, and second parameter is drain cooling approach DCA, and number three is feed water temperature rise, means कि फीड वाटर का टेम्परेचर कितना इंक्रीज हो रहा है हमारे Feedwater heater के थ्रू पास होने पर। Okay, delta T, delta T F W feed water. चलिए अब हम बात करते हैं टर्मिनल टेम्परेचर डिफरेंस के बारे में। Terminal temperature difference is the measure of how close the outlet feed water temperature is to the feed water heater saturation temperature. इसका मतलब है कि Feedwater heater का जो आउटलेट टेम्परेचर हमारा है, मींस Feedwater heater के आउटलेट पर जो फीड वाटर हमारा निकल रहा है, ओके, वो हमारे कंडेंस्ड स्टीम जो हुई है हमारी एक्सट्रैक्शन वाली, उसका जो सैचुरेशन टेम्परेचर है उसके कितने क्लोज तक पहुंच पा रहा है। ओके, क्योंकि अगर हमारे Feedwater heater की कंडीशन इम्प्रूव्ड होगी और उसमें हीट ट्रांसफ़र प्रॉपरली हो रहा होगा तो हमारा जो फीड वाटर है वो हमारी जो स्टीम कंडेंस हो रही है Feedwater heater के अंदर एट एक्सट्रैक्शन प्रेशर के ऊपर, उसके क्लोज पहुंच जाएगा बिल्कुल। और अगर क्लोज है that means कि हमारे हीटर की कंडीशन बेटर है। अब हम देखते हैं कि एक डिग्री टेम्परेचर अगर हमारा बढ़ता है TTD में, टर्मिनल टेम्परेचर डिफरेंस में, of top heater, top heater means feed water heater number eight. अगर हम देखते हैं कि feed water heater number eight, then seven, then six, feed water हमारा पहले सिक्स में जाएगा, सिक्स के बाद फिर सेवन में जाएगा, फिर एट में जाएगा, उसके बाद इकोनोमाइज़र में जाएगा। ओके, तो अगर टॉप हीटर की हम बात करते हैं और उसमें अगर हमारा TTD one degree Celsius increase होता है तो हमारी एफिशिएंसी, हमारा हीट रेट जो है वो zero point zero two eight percent increase हो जाएगा। ओके, ऑन द अदर हैंड अगर हमारा TTD एक डिग्री बढ़ता है, जो कि अगर हम लोअर हीटर्स की बात करें सिक्स और सेवन की, तो हमारा हीट रेट zero point zero two three percent increase हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये जो परसेंटेज है ये देखने में हमें कम लग रहा है, बट बिकॉज हमारा TTD अगर पाँच डिग्री या दस डिग्री बढ़ जाता है तो ये जो अमाउंट है ये सिग्निफिकेंट हो जाएगा बहुत ज़्यादा। और मोस्टली ऐसा ही होता है क्योंकि अगर लोड वेरी होते हैं हमारे और हीटर के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो TTD में बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट आता है। इंक्रीमेंट आएगा तो हमारा हीट रेट काफ़ी इंक्रीज़ होगा। अब हम देखते हैं कि TTD की सिग्निफिकेंस क्या है। जैसा कि मैंने पहली स्लाइड में बताया कि TTD जो है हमारी वो heat transfer capability of feed water heater इसको बताता है। बिकॉज हमारी स्टीम जो है वो कंडेंस हो गई, ओके, कंडेंस हुई at any saturation pressure, okay, जो extraction pressure sorry, okay, P extraction, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो हमारा टेम्परेचर है लगभग उतने टेम्परेचर तक अगर हमारा फीड वाटर टेम्परेचर पहुंच रहा है, दैट मीन्स कि हमारी जो हीटर की परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी है, ओके, उसकी इफेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा है मतलब। ऑन द अदर हैंड अगर हमारा TTD जो डिज़ाइन है, ओके, उससे अगर ज़्यादा चल रहा है, दैट मीन्स कि हीटर की परफॉर्मेंस पुअर है, उसमें कोई ना कोई इशू आ गया है, ओके, क्योंकि हीट ट्रांसफ़र हमारा प्रॉपरली हो नहीं पा रहा है। तो उसके पीछे फिर बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, वो हम अगली स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे। और इसको हम कैसे मेज़र करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट लोड्स पर कंट्रोल्ड परफॉर्मेंस टेस्ट्स करेंगे, ओके, और उसमें देखेंगे कि क्या वेरिएशन आ रहा है। अगर वो वेरिएशंस ज़्यादा हैं, फॉर एग्जांपल TTD अगर हमारा ज़्यादा आ रहा है डिफरेंट डिफरेंट लोड्स पर, दैट मीन्स उसमें फिर हीटर में कुछ प्रॉब्लम है। चलिए अब हम बात करते हैं drain cooler approach के बारे में, DCA। Drain cooler approach और DCA is a measure of how close the heater drain outlet temperature is to the feed water inlet temperature. इसका मतलब है कि हमारा जो हीटर का ड्रेन है उससे हम कितनी हीट ट्रांसफ़र करके फीड वाटर हीटर हमारा मींस फीड वाटर हीटर ले पा रहा है, ओके। जितना ज़्यादा हमारा ड्रेन का outlet temperature feed water inlet temperature के बराबर होगा, उतना ही ज़्यादा हम मींस ड्रेन कूलिंग जोन के अंदर हीट को ट्रांसफ़र कर पा रहे हैं फीड वाटर हीटर के अंदर, ओके। तो अगर हमारा DCA बढ़ेगा तो हमारा जो हीट रेट है वो zero point zero one percent increase हो जाएगा, ओके।
तो ये एक सिग्निफिकेंट अमाउंट है अगर हम देखें तो। एक डिग्री DCA इंक्रीज होने हीट रेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट आ रहा है। अगर हमारा ड्रेन DCA लो है, इसका मतलब है कि हमारा जो ड्रेन कूलिंग जोन है वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है और हमारा हीटर है उसकी लाइफ अच्छी रहेगी। Because drain cooling zone जो होता है हमारा वो सबसे ज़्यादा एक तरीके से मान सकते हैं कि क्रिटिकल जोन ही होता है Feedwater heater के अंदर। ये फीड वाटर के हीटर के अंदर ही एक और Feedwater heater की तरह वर्क करता है। ओके, तो DCA लो है मीन्स Feedwater heater की लाइफ अच्छी रहेगी क्योंकि उसका drain cooling zone properly work कर रहा है। अब हम बात करेंगे कि DCA हाई हो जाएगा तो क्या होगा हमारा। ओके, अगर हमारा DCA का टेम्परेचर ज़्यादा है, ओके, किसी POWER PLANT में, तो इसका मतलब है कि उसमें ऑपरेटिंग कंडीशंस में कुछ ना कुछ दिक्कत आएगी, मतलब ओके, या दिक्कत आई है। ओके, दूसरा है कि इससे हमारा जो ड्रेन कूलिंग जोन है या फिर ट्यूब्स हैं या फिर अदर इंटरनल अगर उसके अंदर कोई भी वेफल्स हो गई, वो सब हमारे डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऐसा क्यों होता है मैं बताऊंगा आपको अभी। ओके, हॉरिजॉन्टल हीटर्स में स्पेशली। ओके, तो इसके लिए हमें करेक्टिव एक्शन लेना है जिससे कि हमारा DCA इम्प्रूव हो और डिज़ाइन पैरामीटर्स या डिज़ाइन वैल्यू से आइदर बराबर हो या उससे कम हो। DCA हमारा कम भी हो सकता है, अगर कम है मीन्स हमारी फिजिकल कंडीशन ऑफ हीटर है वो इम्प्रूव्ड रहेगी। ओके, और अगर हमारा DCA ज़्यादा है तो वो फिर फ्लैशिंग अलाउ करता है, फ्लैशिंग या destructive velocity drain cooling zone के अंदर। अब मैं बताता हूँ ऐसा क्यों होता है। अगर हमारा ड्रेन कूलिंग जोन के अंदर, मैं एक एग्जांपल से बताऊंगा, ड्रेन कूलिंग जोन के अंदर हमारी यहाँ से फीड वाटर इन हुआ, ओके, फीड वाटर का कोई भी एक्स टेम्परेचर है मान के चलिए, और यहाँ पर अगर हमारा ड्रेन कूलिंग जोन का टेम्परेचर एक्स प्लस हंड्रेड है मान के चलिए, या एक्स प्लस फिफ्टी है, तो ये जो फिफ्टी डिग्री का टेम्परेचर डिफरेंस है ये हमारे इस वाटर के अंदर वेफल्स के बीच में, एक तो वेफल्स को डैमेज करेगा क्योंकि यहाँ पर थर्मल स्ट्रेसेस डेवलप हो जाएंगे वेफल्स और वाटर के बीच में, ओके, ड्रेन और वेफल्स के बीच में।
ओके, और बैफल्स के साथ हमारी ट्यूब्स कनेक्टेड हैं, तो ट्यूब्स और बैफल्स और वहाँ पर फिर हमारा ये जो ड्रेन और आ रहा है इसमें, ये एक, एक तो वेलोसिटीज़ इंक्रीज़ होंगी हमारी ड्रेन की, और इसके अंदर टर्बुलेंस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होगी, थर्मल स्ट्रेसेस इंक्रीज़ होंगे ड्रेन कूलिंग जोन के अंदर, तो वो एक हार्मफुल कंडीशन है। इसीलिए हमारा अगर drain cooling approach जितना ज़्यादा मिनिमम रहे उतना बेटर है। अब हम बात करते हैं फीड वाटर टेम्परेचर राइज के बारे में। Feed water temperature rise means at a given load, मान के चलिए हम लोड को कांस्टेंट करते हैं, तो हम उसमें ये देखेंगे कि हमारा गिवन लोड पर सेम ऑपरेटिंग कंडीशन में कितना टेम्परेचर राइज मिल रहा है हमें फीड वाटर हीटर के अंदर। ओके, मान के चलिए स-, सौ डिग्री टेम्परेचर राइज मिला या fifty degree temperature rise mostly मिला। ओके, तो अब हम इसको कंपेयर करेंगे डिफरेंट डिफरेंट लोड कंडीशंस पर। ओके, और डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स इसको हम मेज़र करेंगे कि हमारा टेम्परेचर राइज में कितना इफ़ेक्ट आ रहा है। अगर ये वेरिएशन ज़्यादा आ रहा है और टाइम के साथ साथ ये वेरिएशन कम हो रहा है, that means कि हमारी हीटर की परफॉर्मेंस में कुछ ना कुछ वेरिएशन है लोड के साथ। ओके, बट लोड के साथ तो वेरिएशन होगा हमारा, बट एट सेम लोड हम उसको कंपेयर करेंगे लोड को कांस्टेंट रख के। उसके बाद अगर हमारा वेरिएशन बढ़ता जा रहा है, फॉर एग्जांपल ये जो टेम्परेचर राइज है ये घटता जा रहा है, सॉरी, that means कि हमारे हीटर में कहीं ना कहीं कुछ इशू है जिसकी वजह से हमारा टेम्परेचर जितना गेन हमें मिलना चाहिए था फीड वाटर टेम्परेचर का उतना नहीं मिल पा रहा है। फ्रेंड, जैसा कि हम देखते हैं कि जो हमारा एच पी हीटर्स होते हैं उसमें हमारे TTD नेगेटिव है। ओके, और जो हमारा एल पी हीटर्स हैं उनमें हमारे TTD पॉजिटिव होता है। इसका रीज़न ये है कि जो एल पी हीटर्स होते हैं उनके अंदर डी सुपर हीटिंग जोन नहीं होता है। ओके, जबकि जो हमारे एच पी हीटर्स हैं उनके अंदर डी सुपर हीटिंग जोन भी होता है। De super heating, then condensing, then sub cooling. जबकि एल पी हीटर्स के अंदर only condensing and sub cooling दो ही जोन होते हैं। तो इस रीज़न की वजह से हमारा terminal temperature difference LP heaters का मोस्टली पॉजिटिव साइड ही रहता है। चलिए अब हम एक एग्जांपल से समझते हैं कि TTD, DCA और TR हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। Now this is a typical, uh, graphical representation between feed water heater level versus TTD and DCA. So on x-axis this is the feed water heater level and on y-axis it is DCA and TTD. Okay, this is feedwater heater in centimeters. So TTD is increasing with feedwater heater level but, uh, remain constant with feedwater heater level, but, uh, increase beyond certain level. Okay, and DCA is getting decreasing with feedwater heater level. So ये वाला जो हमारा जोन है यहाँ पर, जहाँ पर हमारा TTD इंक्रीज नहीं हुआ है, यहाँ से यहाँ तक ये वाला जो जोन है, ये हमारा एक ऑप्टिमम जोन है, हमें इस जोन में ही चलाना चाहिए मतलब। ओके, अब हम देखते हैं feedwater heater रेस्पॉन्स के बारे में। तो अगर इनएडिक्वेट वेंटिंग अगर हमारी होगी तो टेम्परेचर राइज हमारा डिक्रीज होगा, टर्मिनल टेम्परेचर डिफरेंस इंक्रीज होगा और ड्रेन कूलिंग अप्रोच भी इंक्रीज होगी। इसका मतलब यह है कि हमारा टेम्परेचर राइज डिक्रीज होगा, मीन्स इनएडिक्वेट वेंटिंग की वजह से प्रॉपरली हमारा जो, अ, हीट ट्रांसफ़र होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है। ओके, तो इसलिए हमारा टेम्परेचर राइज डिक्रीज होगा। सिमिलरली ड्रेन कूलिंग अप्रोच भी इंक्रीज होगी, बिकॉज जो हमारा ड्रेन कूलिंग जोन है उसके अंदर हमारी, अ, जो कूलिंग है feed water heater, feed water temp, feed water की, ओके, वो उतनी नहीं हो पा रही है जितनी होनी चाहिए। ओके, क्योंकि उसमें एयर इंट्रैप हो गई हमारी ड्रेन में। ओके, अब हम सेकंड कंडीशन देख रहे हैं लेवल इंक्रीज़ की। तो लेवल इंक्रीज़ होने पर भी हमारा क्या होगा कि टेम्परेचर राइज डिक्रीज़ होगा। उसका रीज़न ये है कि जैसे ही हमारा Feedwater heater का लेवल इंक्रीज़ होगा, हमारी ट्यूब्स सबमर्ज होंगी पानी से। ट्यूब सबमर्ज होने से हमारा जो हीट ट्रांसफ़र एरिया है वो हमारा डिक्रीज़ हो जाएगा। हीट ट्रांसफ़र एरिया डिक्रीज़ होने से जो हीट ट्रांसफ़र हमारी स्टीम या कंडेंसेट से फीड वाटर में होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाएगी और हमारा टेम्प जो टेम्परेचर राइज है वो डिक्रीज़ होगा। सिमिलरली TTD इंक्रीज़ होगा और DCA डिक्रीज़ होगा।
सेम लेवल डिक्रीज होने के केस में इसका अपोजिट होगा, जो टेम्परेचर इंक्रीज के केस में, लेवल इंक्रीज के केस में। अब हम ट्यूब फॉलिंग की बात करते हैं। ट्यूब फाउलिंग के केस में टेम्परेचर राइज जो है हमारा वो डिक्रीज होगा, क्योंकि हमारा सरफेस एरिया डिक्रीज हो गया। फाउलिंग में जो हीट ट्रांसफ़र होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाएगी हमारी। ओके, और टर्मिनल टेम्परेचर डिफरेंस इंक्रीज होगा और DCA भी इंक्रीज होगा। तो ये टोटली मान के चलिए एक वेरी डिसएडवांटेजियस कंडीशन है हमारे लिए। ओके, ट्यूब लीक के केस में भी सेम है, फाउलिंग की तरह टेम्परेचर राइज इंक्रीज होगा, टर्मिनल टेम्परेचर डिफरेंस इंक्रीज होगा और ड्रेन कूलिंग अप्रोच ये भी इंक्रीज होगा। ओके, अब हाई फीड वाटर फ्लो की बात करते हैं। हाई फीड वाटर फ्लो के केस में भी हमारा टेम्परेचर राइज इंक्रीज होगा। उसका रीज़न ये है कि हमारा जो एक रिटेंशन टाइम है ना, हम्म, इसका फीड वाटर का, वो डिक्रीज़ हो जाएगा। फीड वाटर फ्लो इंक्रीज़ होने से एक सरफेस एरिया हमारा बढ़ेगा फीड वाटर फ्लो बढ़ने से, और एक जितना फीड वाटर एक ट्यूब से पास होने में जितना हीट उसको गेन करना चाहिए था उतना नहीं कर पा रहा है वो, तो टेम्परेचर राइज हमारा डिक्रीज़ हो जाएगा, टर्मिनल टेम्परेचर डिफरेंस इंक्रीज़ होगा और ड्रेन कूलिंग अप्रोच भी इंक्रीज़ होगा। और अब हम बात करेंगे प्लग ट्यूब के केस में। सेम टेम्परेचर राइज डिक्रीज़ हो जाएगा हमारा, टर्मिनल टेम्परेचर डिफरेंस इंक्रीज़ होगा और DCA भी इंक्रीज़ होगा। Okay, so this is all from my side. If you have any question you can ask me in comment box. Okay, thank you very much.